यूके विच कोवीड महमारी ने मुड़ पैर पसारेत यूके सरकार ने मुड़ लॉक्डाउन एलान देता है जिस्तो सिख पाईचरा खासा खफा है एक सिख जथेबंदी ने यूके सरकार दे लॉक्डाउन दे ताजा एलान दी सकत शबदा मुचनिनित और दा कीती है नाल ही जिना परवारा ने व्यारी तारीक तै कर देती सी ओ इस गलों फिक्रमांद हन के पिछले नौ महिनेया विच पहला ही तिन वार तारीक मित के कैंसल कर चुके हन उनों नमे हुकमादा की करन सरकार लोकां दे तार्मिक अकीदत दे तारीक तो की वाकप नहीं मुड इस तरह दा फरमान चार देता गया है सिख तार्मिक अस्थान गुर्दुरा सहाबिच समुहक अरदास दा संकलप है अधे सरकार दे नमे रूल इसनों रोक दे हन उनों दा कैना है कि सरकार ने सिख पाई चरे दी अनदेखी कीती है सिख फडरेशन यूके दे पाई अमरीक सिंग दा कैना है कि नमे रूज नाल व्यापक असर पह रहा है उनों दा कहना है कि निराशा जनक है कि सरकारां आपनी पहली गलतियां तो कुछ नहीं सिखियां अते मुड़े फर्मान चार देते गए हन। सिख जथे बंदियां समेथ कुछ होर तार्मिक जथे बंदियां नाल नैशनल लॉकडाउं दे दुझे पड़ा दे ऐलान तो पहला कोई विचारवे मैश नहीं कीता गया एक फैसला सिर्फ थोपया गया है। जिमें के सिख तरम विच व्याह अनाद कार्ज समें आपनी असी लिमिट तै कर देंदे जिमें के व्यास मागम मौके 11 तो 15 बंदे ही इकठे होन। कि सरकार वलों एलाने इस दुझे लॉकडाउन दोरान सिख कलेंडर मताबक दो एहम सिख एवेंट आ रहे हन। इस सिख तरम दे मुकदस देहारे हन इसे महीने 14 नवंबर नू बंदी शोड देहारा है। अधे साब्तों एहम 3 नवंबर नू सिख तरम दे संस्तापबक सिख तरम नानक साबदा प्रकाश पुर्भ है। इस सिख तरम विच बहुत एहम देहारे हन एवो दिन हन जदो हार सिख गुरू कार नतमस्तक होन जानदा है पर सरकार बलों एलाने नमें लॉकडाउन दी वजा नाल उन्हों परशानी चलनी पवेगी। बंदी शोड देहारा जूके वड़े पदर ते मनाया जानदा है। पिशले साल ही गुरू साब दा पांसो पजामा पर काश पुरव सिख कौम ने कमांतरी पदर उपर मनाया है। एदो दिहारे सिख कौम विच वड़ी आस्ता वाले दिन हन आते दो में सरकार बलों एलाने दुचे लॉकडाउन दर्म्यान आऊंदे हन। लॉकडाउन दी वजानाल ए प्रभावित होनगे। राध करनों मजबूर हान।